हाँ, गुड इवनिंग बेटा। अ, कल के लेक्चर में हम लोगों ने डिस्कस किया था जो है एनिमल किंगडम के बारे में, है ना। और एनिमल किंगडम का जो है आज हम लोगों का लग रहा है जो है थर्ड लेक्चर होगा और अ, कोशिश है कि आज लगभग ये चैप्टर जो है फिनिश हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। कल हम लोगों ने डिस्कस किया था शायद जो प्लेटी हेलमेंथीज के बारे में, और आज हम लोग जो है डिस्कस करेंगे एस्केहेलमिन्थीस के बारे में, है ना। तो चलिए हम लोग जो है तुरंत स्टार्ट करते हैं। देखिए फाइलम है बेटा जो है एस्केहेलमिन्थीस, और एस्कास मीन्स होता है एक तरह से राउंड, नाम है चैप्टर का नाम एस्केहेलमिन्थीस का मतलब एस्कास, एस्कास मीन्स होता है राउंड, हेलमेंथीस का मतलब होता है वॉर्म। तो ये आपके राउंड वॉर्म होते हैं एक तरह से, जिसको इनकी बॉडी जो होती है वो सर्कुलर बॉडी होती है। एक्वेटिक होते हैं, फ्री लिविंग होते हैं, टेरेस्ट्रियल होते हैं, parasite in plant and animals. इसके जो मेंबर्स होते हैं वो एक्वेटिक भी होते हैं, फ्री लिविंग भी होते हैं, टेरेस्ट्रियल भी और पैरासाइट भी होते हैं एनिमल्स और किस पे जो है प्लांट पे। First phylum evolve alimentary canal, जैसा कि मैंने आपको जो है क्लासिफिकेशन के दौर में मैंने आपको बताया था कि यह सबसे पहला फाइलम है जिसमें सबसे पहले एलिमेंट्री कैनाल स्टार्ट हुआ था। एक तरह से ऑर्गन सिस्टम बॉडी ऑर्गेनाइजेशन जो स्टार्ट हुआ था वो सबसे पहले एलिमेंट्री कैनाल स्टार्ट हुआ था विथ मस्कुलर फेरिंग्स। इसमें जो है एक तरह से मस्कुलर फेरिंग्स आपका पाया गया था। फिर उसके बाद renette cells help in excretion and body waste remove by the excretory pore. मैंने कि आपको बताया था कि कल कि प्लेटी हेलमेंथीज में आपको फ्लेम सेल पाई जाती है, है ना, एक फ्लेम सेल पाई जाती है जो एक्सक्रीशन में हेल्प करती है। यहाँ पे क्या होता है कि स्पेशल जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन होता है जिसमें एक्सक्रीशन होता है वो रेनिट सेल पाई जाती है, या तो कॉब सेल भी बोला जाता है इससे। और इसमें एक्सक्रीटरी पोर पाए जाते हैं जिसके माध्यम से क्या करते हैं, बॉडी के वेस्ट मटेरियल को, नाइट्रोजनस वेस्ट मटेरियल को बॉडी से बाहर निकालते हैं। Dioecious with sexual dimorphism, dioecious, dioecious का मतलब होता है एक तरह से जो है सेक्सेस आर सेपरेटेड। इसमें जो सेक्सेस होते हैं वो सेपरेट होते हैं, मेल अलग होता है, फीमेल अलग होता है। सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म दो इनमें जो है दो रूप पाए जाते हैं, एक तरह से टू फॉर्म होते हैं इनके। तो दिख रहा है कि dioecious with sexual dimorphism, sexual dimorphism का मतलब हो गया कि मेल अलग होगा, फीमेल अलग होगी, है ना बेटा। और जो मेल होते हैं, मेल और फीमेल दो तरह के इसमें बॉडी होगी, मेल अलग होगा, फीमेल अलग होगी। जो मेल होता है वो स्मॉल साइज में होता है और जो फीमेल होते हैं वो लार्ज साइज में होती हैं, है ना, लार्ज साइज, और ये स्मॉल साइज में होते हैं। जो मेल होते हैं वो स्मॉल साइज के होते हैं और जो फीमेल होती हैं वो लार्ज साइज में होती हैं। और जो मेल होते हैं उनका नीचे का हिस्सा जो होता है वो कर्व होता है जिसमें पीनियल सिटी पाया जाता है, पीनियल स्टाइल पाई जाती है उसमें। और जो फीमेल होती हैं और इनका जो टेल वाला पोर्शन होता है वो स्ट्रेट होता है। जैसा कि मैंने बताया कि सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म, मेल अलग और फीमेल अलग होती हैं पूरा। तो ये डायोसियस विद सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म हो गया। फर्टिलाइजेशन इंटरनल, इसमें फर्टिलाइजेशन आपका इंटरनल होगा।
डायरेक्ट और इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, कुछ में तो लार्वल स्टेज भी पाई जाती है, कुछ में लार्वा नहीं पाया जाता है। तो डायरेक्ट अगर होगा तो विदाउट लार्वा, और अगर इनडायरेक्ट होगा तो विद लार्वा। तो लार्वा अगर पाया जाता है तो इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होगा, और अगर विदाउट लार्वा उनका डेवलपमेंट होता है तो उसको डायरेक्ट डेवलपमेंट बोलते हैं। एग्जाम्पल आपको दिख रहा है Ascaris round worm, Wuchereria filarial worm, Ancylostoma hook worm. जैसे एक क्वेश्चन आपको पूछा जाता है यहाँ से, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि प्लेटीहेलमिन्थीज में बेटा क्या होता है कि हुक्स पाए जाते हैं, प्लेटीहेलमिन्थीज के मेंबर में हुक पाया जाता है जिसके थ्रू वो किसी भी होस्ट के इंटेस्टाइन को पकड़े रहते हैं, है ना। लेकिन एस्केहेलमिन्थीज में आपका हुक तो नहीं पाया जाता है, बट हुक वॉर्म बोला जाता है इसको। जैसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछता है कि हुक वॉर्म किसको बोलते हैं या हुक वॉर्म बिलोंग टू, तो पहला ऑप्शन प्लेटीहेलमिन्थीज देता है। तो मैक्सिमम बच्चा सोचता है कि हुक जो होता है वो प्लेटीहेलमिन्थीज में पाया जाता है, तो हुक वॉर्म भी बिलोंग करेगा आपका प्लेटीहेलमिन्थीज से, बट ऐसा होता नहीं है। एस्केहेलमिन्थीज का ही एक मेंबर है जिसका नाम है एनसाइलोस्टोमा, जिसको हम लोग हुक वॉर्म बोलते हैं। तो ये याद रखिएगा, बुचेरेरिया बैंक्राफ्टी पूरा नाम होता है बुचेरेरिया बैंक्राफ्टी, जो फाइलेरियल वॉर्म होता है, जो फाइलेरिया काज करता है। यह एक तरह से क्रॉनिक इन्फ्लामेटरी डिजीज होती है, चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल, ह्यूमन बॉडी हो, किसी में भी हो सकता है। जो लोअर लिम्ब या तो जो है आपके फोर लिम्ब होते हैं, उसमें इसका फीमेल क्यूलेक्स मॉस्किटो का जो है इन्फेक्शन होता है। क्यूलेक्स मॉस्किटो, जो फीमेल क्यूलेक्स मॉस्किटो होते हैं, उन्हीं के ट्रांसमिशन से वही एक वेक्टर की तरह काम करते हैं। एस्कैरिस लुम्ब्रिकॉइड जो होता है वो एस्कैरियासिस डिजीज कॉज करता है। तो ये आपका जो है फाइलम हो गया कौन सा जो है एस्केहेलमिन्थी। यहाँ पे देखिए ये आपको दिख रहा है एक मेल स्कैरिस है और एक आपकी जो है फीमेल स्कैरिस है। जो फीमेल स्कैरिस होती है वो काफ़ी बड़ी होती है और जो मेल स्कैरिस होते हैं वो छोटे होते हैं, दिख रहा होगा। जो नीचे की तरफ इनका ऐसे कर्व टेल पाई जाती है, ये स्पेशली हमेशा कर्विंग होती है इनकी, ये स्ट्रेट होता है। इनकी बॉडी जो होती है एक कर्व नहीं है, एक कर्व नहीं, पूरा ये स्ट्रेट होता है। इनकी जो बॉडी होती है फीमेल की, ये पूरा ऐसे स्ट्रेट होता है, दिख रहा आपको, है ना। लेकिन जो मेल एस्कैरिस होता है वो साइज में भी छोटा होता है और उसका जो टेल वाला पार्ट होता है वो आपको दिख रहा है कर्व होता है। इसमें कुछ पीनियल स्टाइल पाए जाते हैं ना, पीनियल सिटी बोलते हैं एक तरह से। और ये वन पेयर के नंबर में होते हैं, एक तरह से वन पेयर होता है इनका नंबर, याद रखिएगा, है ना, जिसको नाम देते हैं हम लोग जो है पीनियल सिटी या तो पीनियल स्टाइल बोलते हैं इसको, है ना। तो इसको हम लोग नाम देते हैं पीनियल स्टाइल या पीनियल सिटी भी बोला जाता है इसको। तो ये वन पेयर के नंबर में आपके पाए जाते हैं। एक तरह से रिप्रोडक्शन में ये इन्वॉल्वमेंट होता है इनका, रिप्रोडक्शन में ये हेल्प करते हैं पीनियल स्टाइल। तो ये दिख रहा है कि मेल और फीमेल जो है दोनों अब अलग होते हैं। ये हो गया आपका एस्केहेलमिन्थीज। इसके बाद आपका फाइलम आता है कौन सा बेटा जो है एनेलिडा। एनेलिडा का मतलब होता है एनुलस, एनुलस मीन्स होती है रिंग। एक तरह से एनेलिडा का मतलब होता है एनुलस, एनुलस मीन्स होती है रिंग, जिसमें रिंग पाई जाती है और रिंग का मतलब बॉडी पूरी तरह से सेगमेंटेड होती है, मेटामेरिज्म की कंडीशन पाई जाती है, जैसा कि मैंने आपको जो है क्लासिफिकेशन में शुरू में ही बताया था।
मरीन होते हैं, फ्रेश वाटर होते हैं, टेरेस्ट्रियल होते हैं, फ्री लिविंग होते हैं, सम पैरासाइट। कुछ इसके मेंबर्स होते हैं जो पैरासाइट होते हैं, जैसा कि जो है लीच जो होता है, लीच जो होती है वो इक्टो पैरासाइट्स होती है, बॉडी के बाहर ही प्रेजेंट होते हैं, पाए जाते हैं। तो वो आपका लीच जो होगा वो एक्टो पैरासाइट्स होते हैं, वो एक तरह से बॉडी के बाहर टच में होते हैं। They possesses longitudinal and circular muscles which help in locomotion. जो अर्थवार्म होता है उस अर्थवार्म में एक लॉन्गिट्यूडनल और सर्कुलर मसल्स लेयर पाई जाती है, जिसके थ्रू एक क्या करते हैं, ऐसे जो है कंट्रैक्शन होता है इनका, जैसे कि आपने अर्थवार्म में देखा होगा, इस लॉन्गिट्यूडनल और सर्कुलर मसल्स का ऐसे कंट्रैक्शन होता है तो इनमें लोकोमोशन होता है, है ना। तो जब ये मसल्स लेयर जो है ऐसे कॉन्ट्रैक्ट करती हैं तो इनमें जो है लोकोमोशन की प्रोसेस स्टार्ट होती है, किसमें, जो अर्थवार्म में। लेकिन एक स्पेशल और आर्गन पाया जाता है, काइटिनस स्ट्रक्चर होता है जिसको सिटी बोलते हैं। कल के लेक्चर में हम जो है चैप्टर स्टार्ट करेंगे स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल्स, तो उसमें हम अर्थवार्म में डिस्कस भी करेंगे सिटी के बारे में। जो काइटिनस सिटी होता है यह ज़्यादातर स्मूथ एरिया पे चलने के लिए यूज करते हैं, बाकी रफ एरिया में चलने के लिए यह लॉन्गिट्यूडनल और सर्कुलर मसल्स लेयर का यूज करते हैं। एक्वाटिक एनालिड्स लाइक नेरिस, जो नेरिस होते हैं एक्वाटिक होते हैं, जैसे कि आपका अर्थवार्म जो होता है वो मॉइस्ट सॉइल में पाया जाता है, नमी नमी वाले जो प्लेस पे पाए जाते हैं वो। और जो नेरिस होते हैं ये पूरी तरह से एक्वाटिक होते हैं, जिसमें लेटरल अपेंडेजेस होता है जिसको नाम देते हैं पैरापोडिया, और ये पैरापोडिया क्या करता है, स्विमिंग में हेल्प करता है, है ना। फिर उसके बाद जो है nephridia help in osmoregulation and excretion. इनमें एक स्पेशल एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स पाया जाता है जिसको नाम देते हैं नेफ्रीडिया बोलते हैं। आगे कल के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे टाइप ऑफ नेफ्रीडिया। इसमें तीन तरह का नेफ्रीडिया पाया जाता है, एक होता है फेरेंजियल नेफ्रीडिया, एक होता है सेप्टल नेफ्रीडिया, एक होता है इंटुगमेंटल नेफ्रीडिया। तो ये नेफ्रीडिया ऑस्मो रेगुलेशन और एक्सक्रीशन में हेल्प करता है। और ज़्यादातर इन लोगों में जो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट होता है वो बेटा अमोनिया और यूरिया दोनों होता है, है ना। अमोनिया और यूरिया ये दोनों एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट होता है, इसीलिए इनको नाम देते हैं अमोनो यूरियोटेलिक बोला जाता है, ammono ureotelic. Neural system consist of paired ganglion and double ventral nerve cord. इन लोगों में पेयर्ड गैंग्लियन होता है, डबल वेंट्रल नर्व कार्ड होता है। जैसा इनका नर्वस सिस्टम अगर हम बनाएं तो नर्वस सिस्टम में आप देखेंगे तो ये कुछ इस टाइप का जो है नर्वस सिस्टम होता है इनमें, ये कुछ इस टाइप का जो है नर्वस सिस्टम होगा और वेंट्रल साइड में इसमें जो है डबल वेंट्रल नर्व कार्ड पाई जाती है। हम लोगों में नर्व कार्ड डोर्सल साइड में होती है, इन लोगों में जो है सामने की तरफ होता है वेंट्रल नर्व कार्ड पाई जाती है और ये नर्व रिंग होती है, ये आपको दिख रहा है that is the nerve ring, जिसमें पेयर्ड गैंग्लियन पाया जाता है। इसको हम लोग नाम देते हैं बेटा जो सुप्राफेरेंजियल गैंग्लियन, इसको बोलते हैं हम लोग जो है सरकमफेरेंजियल गैंग्लियन, और इसको नाम देते हैं सब फेरेंजियल गैंग्लियन। तो ये पेयर्ड में है, जैसे एक और दो, फिर उसके बाद जो है वन टू, फिर वन टू, ऐसे करके आपको दिख रहे हैं दो दो नंबर में आपके पाए जाते हैं। ये पेयर्ड गैंग्लियन होता है, ये नर्व रिंग का फॉर्मेशन करते हैं, इसको हम लोग नाम देते हैं नर्व रिंग।
है ना, इसको हम लोग नाम देते हैं क्या चीज जो है नर्व रिंग। और ये वेंट्रल साइड में आपको दिख रहा है वेंट्रल नर्व कार्ड होती है, ये डबल वेंट्रल नर्व कार्ड होती है, है ना, वेंट्रल नर्व कार्ड होता है, ये डबल वेंट्रल नर्व कार्ड होती है, है ना, सामने की तरफ होता है, हम लोगों में डोर्सल साइड में होता है। Nereis is dioecious with the earthworm, ठीक है, दिया के जो है नेरिस जो होता है डायोसियस होते हैं, डायोसियस का मतलब मेल और फीमेल अलग होते हैं, जबकि अर्थवॉर्म और लीच जो होते हैं मोनोसियस होते हैं, मोनोसियस का मतलब एक ही बॉडी पे मेल और फीमेल दोनों पाए जाते हैं। फर्टिलाइजेशन इज एक्सटर्नल, इसमें फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होता है। डायरेक्ट या इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, जो आपका नेरिस होते हैं नेरिस, इस नेरिस में बेटा जो है इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, और बाकी जो अर्थवार्म और ये आपको जो लीच दिखते हैं इन दोनों में आपका डायरेक्ट डेवलपमेंट होता है। इन लोगों में विदाउट लार्वा, अर्थवार्म और लीच में जो है बिना लार्वा के ही डेवलपमेंट होता है, तो ये डायरेक्ट डेवलपमेंट में आते हैं। और इनडायरेक्ट डेवलपमेंट स्पेशली नेरिस में पाया जाता है, इसमें स्पेशली जो है ट्रोकोफोर लार्वा पाया जाता है, और उसी ट्रोकोफोर लार्वा की वजह से इन लोगों में इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है। एग्जाम्पल आपको दिख रहा है नेरिस, फेरिटीमा और हिरुडिनेरिया। हिरुडिनेरिया जो होता है ये सक करता है ब्लड को, है ना, सकिंग ब्लड। ये क्या करते हैं बेटा जो है सकिंग ब्लड, ये ब्लड को जो है चूसते हैं हिरुडिनेरिया, जिसको लीच बोलते हैं कॉमनली। और ये आपको दिख रहा है फेरिटीमा पोस्थुमा, पूरा नाम होता है अर्थवार्म का, ये साइंटिफिक नेम है फेरिटीमा पोस्थुमा। यहाँ पे आपको नेरिस दिख रहा है। यहाँ ये फिगर आप देखिए, ये बेटा जो है नेरिस है और ये आपको दिख रहा है जो हिरुडिनेरिया है, जो ब्लड को क्या करते हैं, सक करते हैं। तो नेरिस और हिरुडिनेरिया ये दो मेंबर आपके एनसीईआरटी के हैं और ये भी इंपॉर्टेंट आपका है एनेलिडा के पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ पे देखिए आता है फाइलम आर्थ्रोपोडा। पहले तो याद रखिएगा largest phylum of the Animalia, पूरे एनिमेलिया का जो है सबसे बड़ा ये फाइलम होता है, लार्जेस्ट फाइलम ये पाया जाता है आर्थ्रोपोडा का। आर्थ्रोज मीन्स होता है ज्वाइंटेड, ये नाम ही दे रहा है आर्थ्रो, आर्थ्रोज मतलब होता है ज्वाइंटेड, पोडास मीन्स होता है लेग, जिनका ज्वाइंटेड लेग पाया जाता है। इनका over two third of the all name species on the earth are the arthropod. पूरे पृथ्वी पे टू थर्ड जितने भी नेम आपके स्पीसीज के जाने जाते हैं वो सारे जो है आपके आर्थ्रोपोड्स के होते हैं। Body covered by chitinous exoskeleton, इनकी बॉडी में एक्सोस्केलेटन जो होता है वो काइटिन का बना होता है। बॉडी सेगमेंटेशन मेटामेरिज्म की कंडीशन होती है। Body divided into head, thorax and abdomen. Head, thorax और एब्डोमेन तीन पार्ट में इनकी बॉडी जो है डिवाइडेड होती है। They have the jointed leg, इसमें ज्वाइंटेड लेग आपका पाया जाता है। Respiratory organ gills, book gills दिख रहा है, बुक लंग्स और ट्रैकियल ट्री, इन लोगों में ट्रैकियल ट्री भी पाया जाता है। और इसके साथ साथ एक और पार्ट होता है जिसको हम लोग नाम देते हैं स्पाइरकेल्स बोलते हैं, है ना। तो इसको एक और नाम दिया जाता है यहाँ पे, स्पाइरकेल्स बोलते हैं। तो एक स्पेशली और ऑर्गन इसमें पाया जाता है जिसको हम लोग नाम देते हैं स्पाइरकेल्स, जो कॉकरोच में स्पाइरकेल्स होता है, जिसकी संख्या इस कॉकरोच में आपकी नियर अबाउट टेन पेयर होती है, है ना। तो ये याद रखिएगा टेन पेयर इसकी संख्या होती है स्पाइरकेल्स की। ये भी रेस्पायरेशन में क्या होता है, इन्वॉल्व होता है। फिर सेंसरी आर्गन जो है एंटीनी, आपने कॉकरोच देखा होगा या आपने हाउस फ्लाई देखा होगा तो उनके ऊपर आपने देखा होगा कि ऐसे जो है एंटीना पाया जाता है। आई पाए जाते हैं, इसमें सिंपल आई और कंपाउंड आई पाए जाते हैं। कल के लेक्चर में आपको डिस्कस भी करूंगा मैं। Statocyst that is a balancing organ, एक तरह से बॉडी को बैलेंस करते हैं। जैसे हम लोगों के बॉडी में पॉस्चर और इक्विलिब्रियम के लिए सेरिबेलम होता है, वैसे ही इन लोगों में स्टेटोसिस्ट पाया जाता है जो बॉडी को बैलेंस करता है। एक्सक्रीटरी ऑर्गन जो है मैल्पिगियन ट्यूबुल्स होती है, जिसके नंबर आपके हंड्रेड से लेके वन फिफ्टी के अराउंड आपका पाया जाता है कॉकरोच में। ये मैल्पिगियन ट्यूबुल्स होते हैं। ये डायोसियस होते हैं, मेल अलग होती हैं, फीमेल अलग होती हैं। फिर फर्टिलाइजेशन इंटरनल, इन लोगों में फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है, मोस्टली ओवीपेरस होते हैं। Direct are the indirect development, कुछ ऐसे ऐसे इंसेक्ट होते हैं जिसमें आपका जो है डायरेक्ट डेवलपमेंट होता है विदाउट लार्वा, है ना। और जैसे आपका कॉकरोच देख लीजिए, कॉकरोच में कोई लार्वा नहीं बनता, दैट डायरेक्ट डेवलपमेंट, है ना। कुछ आपके और सिल्क वॉर्म टाइप के होते हैं, सिल्क वॉर्म, है ना, या तो जो है आपका हाउस फ्लाई हो गई जिसमें माइगाट लार्वा बनता है एक तरह से। तो कई तरह के जो लार्वल स्टेज लेके चलते हैं, that is indirect development, है ना। तो ये आपको दिख रहा है इनडायरेक्ट डेवलपमेंट। और इसके मेंबर की अगर हम लोग बात कर लें तो देख लीजिए, एपिस और बॉम्बैक्स और लैसीफर, ये लाइक कीट लाइक इंसेक्ट है। बॉम्बैक्स सिल्क वॉर्म होता है, एपिस आपने हनी बी का नाम सुना होगा, है ना। ये इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट है, एक तरह से हम लोगों में ये इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट है, हम लोग के बॉडी के लिए, ह्यूमन के लिए, है ना, सबके लिए ये इकोनॉमिकली इकोनॉमिकली क्या है बेटा, ये इंपॉर्टेंट है, है ना, इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट है। ये आपको दिख रहा है एनाफ्लिस क्यूलेक्स, ये वेक्टर की तरह काम करते हैं, डिजीज कॉज करते हैं, डिजीज के पैथोजेंस को जो है एक तरह से ये ट्रांसमिट करते हैं। लोकस्ट दिख रहा है, ग्रिगेसियस होता है, ग्रिगेसियस का मतलब एकदम पूरी तरह से झुंड बना के जाते हैं और फसल को नष्ट करते हैं। लिमुलस जो होता है ये लिविंग फॉसिल होता है एक तरह से, है ना, विलुप्त होने के कगार पे यह है लिविंग फॉसिल्स, किंग क्रैब्स। और ये आपको फिगर दिख रहा है जो है आर्थ्रोपोडा का, है ना। इसके बाद आपका फाइलम आता है कौन सा, जो है मोलस्का, दिख रहा है आपको। जो मोलस्का फाइलम होता है बेटा, ये second largest phylum of the Animalia. जैसे फर्स्ट लार्जेस्ट फाइलम अगर पूछता है तो वो आपका आर्थ्रोपोडा होगा, सेकंड लार्जेस्ट जो फाइलम आता है वो आपका मोलस्का आता है, है ना। Body unsegmented with the head, muscular foot and visceral hump. और इनकी बॉडी जो होती है वो कैल्शियम कार्बोनेट की सेल से कवर्ड होता है।
बॉडी की एक खोल होती है, एक तरह से सेल होता है जिससे वो कवर्ड होते हैं, है ना। और इनकी बॉडी को हम तीन पार्ट में डिवाइड करके पढ़ते हैं, कंपोज्ड होती है, एक हेड, एक मस्कुलर फुट, एक विसरल हम्प, है ना। यहाँ पे दिख रहा है mouth contain the file like rasping organ for the feeding radula. ये रेडुला बोलते हैं। फाइल लाइक, फाइल का मतलब होता है एक तरह से रगड़ टाइप का, रगड़ने वाला एक आर्गन होता है इसमें माउथ में, जिसको हम लोग नाम देते हैं रेडुला बोलते हैं, जो फीडिंग में हेल्प करता है। डायोसियस, ओविपेरस और इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, ये डायोसियस होते हैं, सेक्सेस आर सेपरेटेड, ओविपेरस होते हैं, अंडे देते हैं या गिव एग्स, और इसमें इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है। यहाँ पे दिख रहा है पाइला, पाइला को एप्पल स्नेल बोलते हैं, पिक्टेडा पर्ल ओएस्टर, जैसा कि कल हमने आपको नाम बताया था, एक पोरीफेरा का मेंबर होता है जिसको नाम देते हैं बेटा जो क्लायोना, जो क्या करता है इसी पिक्टेडा में या पर्ल ओएस्टर में बोर क्रिएट करता है, जिसकी वजह से मोती नहीं बन पाता है, harmful for the pearl oyster. Sepia cuttle fish बोलते हैं, इसको कॉमन नेम याद रखिएगा, एनसीईआरटी के जितने एग्जाम्पल हैं उसके सारे एग्जाम्पल उसके कॉमन नेम आपके इंपॉर्टेंट होने चाहिए, याद होना चाहिए। लॉलिगो को जो है स्क्वाड बोलते हैं, ऑक्टोपस, डेविल फिश, समुद्री शैतान भी बोला जाता है इसको। एप्लेसिया दिख रहा है, सी हेयर बोलते हैं, डेंटेलियम जो है टस्क सेल बोला जाता है इसको, और चीटोप्लेरा को जो है चाइटान बोलते हैं। तो एक कॉमन नेम आपको याद ही करना है पूरा, है ना, और इसको आप पूरा याद करिएगा क्योंकि ये एग्जाम्पल से ही क्वेश्चन जो है ज्यादातर बनते हैं आपको। तो ये फाइलम आपका जो है मोलस्का हो गया। इसके बाद देखिए फाइलम आपका आता है इकाइनोडर्मेटा। इकाइनास का मतलब होता है स्पाइनस, डर्मा मीन्स होता है एक तरह से लेयर। इन लोगों में स्पाइन टाइप के कांटेनुमा स्ट्रक्चर्स होती हैं इनकी जो है स्किन की एक तरह से डर्म लेयर की। Endoskeleton of the calcareous ossicles, इन लोगों में जो इंडोस्केलेटन जो स्पाइंस होते हैं वो कैलकेरियस होता है, कैल्शियम कार्बोनेट से ही बना होता है। Water vascular system help in locomotion, capture, transport of food and respiration. इसमें जो वाटर वैस्कुलर सिस्टम होता है वो हेल्प करता है किसमें जो है लोकोमोशन और फूड कैप्चरिंग में, प्लस ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड में और प्लस रेस्पिरेशन में। एक्सक्रीटरी सिस्टम इसमें एब्सेंट होता है, नहीं पाया जाता है, एक्सक्रीशन होता ही नहीं इसमें है, है ना, एक तरह से। और यहाँ पे देखिए जो है एक्सक्रीशन तो होता है, अमोनोटेलिक होते हैं, बट इसमें स्पेशली उनको एलिमिनेट करने के लिए, रिमूव करने के लिए बॉडी से कोई स्पेसिफिक आर्गन नहीं पाया जाता है, है ना। यहाँ पे दिख रहा है एग्जांपल एस्टेरियास है, स्टारफिश है, इकाइनस है, सी अर्चिन बोलते हैं, एंटीडॉन बोलते हैं सी लिली को, कुकुमेरिया सी कुकुम्बर, एक कॉमन नेम सब सारे याद रखिएगा आप। ऑफ्यूरिया ब्रिटल स्टार इसको बोला जाता है। तो ये तो हो गया आपका जो है मेंबर कौन सा जो है इकाइनोडर्मेटा का दिख रहा है आपको जो है। तो ये सारे मेंबर्स आपको दिखे कि इकाइनोडर्मेटा के ही हो गए। और यहाँ पे दिख रहा है कि इंडोस्केलेटन जो है कैलकेरियस होता है, कैल्शियम कार्बोनेट से बना होता है। यह हेल्प करता है locomotion, food capturing, transport of food और रेस्पिरेशन में। एक्सक्रीटरी सिस्टम इसमें एब्सेंट होता है। एग्जाम्पल इसके सारे एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है, सब एग्जाम्पल आपको याद करने की जरूरत है, है ना। फिर उसके बाद देखिए।
ये फिगर है एस्टेरियास और जो है ऑफ्यूरा का दिख रहा है। ऑफ्यूरा को हम लोग नाम देते हैं ब्रिटल स्टार, याद रखिएगा। ये दिख रहा है यहाँ ब्रिटल स्टार और ये जो है स्टर, ये आपका एस्टेरियास है जिसको स्टार फिश बोलते हैं। यहाँ पे देखिए एक आता है हेमिकार्डेटा। हेमिकार्डेटा, जो हेमिकार्डेटा के मेंबर्स होते हैं ये क्या होते हैं कि इनको बोला जाता है कनेक्टिव लिंक बिटवीन। मैंने आपको पिछले भी टर्म में जो है बताया था, इसको बोलते हैं हम लोग connective link between, connective link between non chordate, non chordate and chordate. दिख रहा है आपको, इसको कनेक्टिव लिंक बोला जाता है कार्डेट और किसके बीच में जो है नॉन कार्डेट के बीच में। वॉर्म लाइक बॉडी होती है, इसके सारे मेंबर जो होते हैं मरीन वाटर में पाए जाते हैं, खारे पानी में, साल्टी वाटर में पाया जाता है। Body compose of the proboscis, collar और लॉन्ग ट्रंक। यहाँ देखिए एक फिगर आपको बनाया गया है, ये आपको बैलेनोग्लोसस का फिगर आपको दिख रहा है, है ना, ये बैलेनोग्लोसस का फिगर आपको दिख रहा है, प्रोबोसिस आपको दिख रहा है, कॉलर दिख रहा है, फिर ट्रंक। इनकी बॉडी जो है, जैसे कि अभी आपने बताया कि मोलस्का में जो बॉडी तीन पार्ट से कंपोज्ड होती है, हेड, मस्कुलर फुट और जो है विसरल हम से। और आर्थ्रोपोडा में आपने देखा कि हेड, थोरेस और एब्डोमेन में जो है डिवाइड होती है। तो यहाँ पे जो होती है इनकी बॉडी जो है तीन पार्ट में डिवाइड होती है, प्रोबोसिस, कॉलर और किसमें जो है ट्रंक में। दिख रहा है आपको। यहाँ पे देखिए कि एग्जाम्पल आपका है बैलानोग्लॉसस और साइकोग्लॉसस। जैसे मैंने बताया कि सारे एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट हैं इनके, और ये एग्जाम्पल आपको याद करने की जरूरत है। सारे जितने भी एनसीईआरटी में एग्जाम्पल आपको दिया है वो सारे एग्जाम्पल आपको याद होने चाहिए, क्योंकि वहीं से क्वेश्चन आपके जनरेट होंगे। लास्ट में अभी मैं एक क्वेश्चन भी कराऊंगा इससे रिलेटेड। देखिए यहाँ पे आते हैं कि comparison of the chordate and non chordate. हम लोग जो है कार्डेट और नॉन कार्डेट के बीच में हम लोग कंपेयर करते हैं, है ना, कि कौन कौन सा जो है कार्डेट्स होते हैं, कौन कौन से जो है नॉन कार्डेट्स होते हैं। दिख रहा है आपको जो है जो कार्डेट्स होते हैं और नॉन कार्डेट्स होते हैं, तो कार्डेट्स की बात करते हैं तो इसमें नोटोकार्ड प्रेजेंट होता है। जो कार्डेट्स होते हैं, मैंने आपको बताया कि जैसे कि ये फिगर में आप देखिए गौर से, तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये डोर्सल साइड में एक रॉड लाइक स्ट्रक्चर बन रहा है जिसको बोलते हैं नोटोकार्ड। एक एम्ब्रियोनिक डेवलप, एक छोटे से एम्ब्रियो का फिगर आपको दिख रहा है। मैंने आपको कल भी डिस्कस किया था कि नोटोकार्ड की ओरिजिन जो होती है वो मेसोडर्म लेयर से बनती है। जब दो जर्म लेयर आपके बनते हैं, एक्टोडर्म, इंडोडर्म और मेसोडर्म, तो तीन आपकी जो है जर्म लेयर हो गई। तो जिस एनिमल किंगडम के मेंबर्स में तीन जर्म लेयर होंगी तो उनको ट्रिप्लोब्लास्टिक बोलेंगे, और जिसमें दो लेयर होती है उसको डिप्लोब्लास्टिक बोलते हैं। तो जो ये लेयर हैं यही क्या करते हैं कि इन फ्यूचर हमारे बॉडी के सारे आर्गन को जनरेट करती है। तो एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में जो आर्गन जिस लेयर से बना होता है उस आर्गन की वही ओरिजिन मानी जाती है। ये चीजें याद रखिएगा।
तो नोटोकार्ड जो बनता है वो मेसोडर्म लेयर से बनता है एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में। तो ये नोटोकार्ड की ओरिजिन मेसोडर्मल मानी जाती है और ये डॉर्सल साइड में रॉड लाइक स्ट्रक्चर होता है जो डॉर्सल साइड में बनता है। तो जिस एनिमल किंगडम के मेंबर्स में ये डॉर्सल साइड में नोटोकार्ड बनता है, वो भले फ्यूचर में जो है कुछ में कन्वर्ट हो जाए या तो जो है डिजनरेट हो जाए, वो बात की बात है, लेकिन एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में अगर नोटोकार्ड बन गया that is belong to the chordate, उसको हम लोग कार्डेट बोलते हैं। और अगर एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में नोटोकार्ड बना ही नहीं है तो उसको हम लोग नॉन कार्डेट बोलते हैं। जैसे इकाइनोडर्मेटा तक, पोरीफेरा से लेके इकाइनोडर्मेटा तक आप देखेंगे तो उसके एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में कहीं नोटोकार्ड का नामो निशान नहीं है, है ना, नाम तक मेंशन नहीं है, उसमें नोटोकार्ड बनता ही नहीं है। तो जब नोटोकार्ड नहीं बनता है तो उसको नॉन कार्डेट बोलेंगे, और जिसमें जो है कार्ड नोटोकार्ड बनता है एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में उसको कार्डेट बोलेंगे हम लोग। तो ये आपको दिख रहा है, ये डॉर्सल हॉलो नर्व कार्ड हम लोगों में जैसे कि स्पाइनल जो कार्ड होती है वो डॉर्सल साइड में होती है। अभी हमने बताया जो नॉन कार्डेट्स होते हैं उनमें वेंट्रल नर्व कार्ड पाई जाती है। अगर नर्व स्टार्टिंग है, nervous system, complete nervous system starting Arthropoda से हुआ था, याद रखिएगा। कंप्लीट नर्वस सिस्टम स्टार्ट हुआ आर्थ्रोपोडा से, डाइजेस्टिव सिस्टम स्टार्ट हुआ एस्केहेलमिन्थीस से, सर्कुलेटरी सिस्टम स्टार्ट हुआ एनेलिडा से। सबसे पहले सैलिवरी ग्लैंड इवॉल्व किस में हुई, आर्थ्रोपोडा में। तो ऐसे करके सारे फाइलम जैसे इवोल्यूशन के बेस पे बनाया गया है वैसे ही उसमें ऑर्गन सिस्टम भी बने हैं, है ना। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये जो डॉर्सल हॉलो नर्व कार्ड होती है, जितने नॉन कार्डेट्स होते हैं, नर्व की स्टार्टिंग ही सिलेंट्रेटा फाइलम से हुई थी। सबसे पहले उसमें ए पोलर टाइप के न्यूरॉन जो है बनना चालू हुआ था किसमें, हाइड्रा में। उसके बाद जो है नर्व की स्टार्टिंग हुई, तो कंप्लीट नर्वस सिस्टम आपको आर्थ्रोपोडा से मिला। तो जितने भी आपके नर्वस सिस्टम की अगर हम बात करते हैं तो नर्वस सिस्टम में जैसे कि ये आपका फाइलम अभी जो है पिछले में हमने आपको बताया कि एनेलिडा में कि नर्व रिंग और वेंट्रल नर्व कार्ड होती है। तो अगर नॉन कार्डेट में नर्व की अगर स्टार्टिंग हुई और उसमें अगर नर्व कार्ड है अगर, तो उसमें वेंट्रल नर्व कार्ड होता है, न कि डॉर्सल। और जितने कार्डेट्स होते हैं उसमें जो है डॉर्सल नर्व कार्ड पाई जाती है। यहाँ पे आप देखिए जो है, तो ये आपको फिगर यहाँ पे देखिए नोटोकार्ड प्रेजेंट, उसमें नॉन कार्डेट में एब्सेंट होती है। Dorsal hollow single nerve cord, हम लोगों में डॉर्सल जितने कार्डेट्स होते हैं उसमें पीछे की तरफ आपका डॉर्सल सिंगल नर्व कार्ड पाई जाती है और यहाँ पे वेंट्रल साइड में सॉलिड नर्व कार्ड होती है, सॉलिड नर्व कार्ड होती है। और हम लोगों में डॉर्सल होता है, हॉलो हॉलो नर्व कार्ड होती है। फेरेंजियल गिल स्लिट्स प्रेजेंट, इसमें फेरेंजियल गिल स्लिट पाई जाती है और इसमें ज्यादातर जो है फेरेंजियल गिल स्लिट्स जो होती है नॉन कार्डेट्स में एब्सेंट होती है। हार्ट is ventral, देखिए जितने कार्डेट्स होते हैं हम लोगों में देखा होगा कि वो हार्ट हमारा किस साइड में लोकेटेड होता है, वेंट्रल साइड में लोकेटेड होता है। लेकिन अगर नॉन कार्डेट है जिसमें हार्ट अगर पाया भी गया है तो वो हमेशा जो है डॉर्सल साइड में हुआ है। जैसे आर्थ्रोपोडा की बात करें तो आर्थ्रोपोडा having the thirteen chamber of the heart. Arthropods में अगर बात करें कॉकरोच में स्पेशली, तो कॉकरोच में there are the thirteen chamber of the heart are found. तो टोटल आपके जो थर्टीन चैम्बर ऑफ हार्ट पाया जाता है उसमें किसमें, कॉकरोच में, और वो भी आपने देखा होगा कि डॉर्सल साइड में उसकी लोकेशन होती है। और हम लोगों में जितने कार्डेट्स होते हैं उनका जो हार्ट लोकेटेड होता है वो किस साइड होता है, वेंट्रल साइड लोकेटेड होता है, है ना। फिर उसके बाद देखिए post anal tail present absent. Post anal tail मतलब पीछे साइड में टेल बोन होती है एक तरह से, जैसे हम लोगों में वेस्टिजियल आपकी जो टेल जो कॉकिजियल बोन होती है जिसको कॉकिक्स बोला जाता है, वर्टिब्री की जो लास्ट बोन होती है जिसको कॉकिक्स बोलते हैं, that is a tail bone, है ना। तो एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में टेल नुमा होता है, बाद में जो है रिड्यूस करके पांच बोन चार बोन जो होती हैं, फोर बोन होती है उसमें, और वो रिड्यूस करके जो है सिंगल बोन बना लेती है, that is a coccyx, that is also called tail bone. वैसे जितने भी कार्डेट्स होते हैं उसमें पोस्ट एनल, एनस के ठीक पोस्टीरियर साइड में आपका टेल पाया जाता है, ये कार्डेट का स्पेशल फीचर होता है। और यहाँ पे ये क्या होता है, एब्सेंट होता है, किसमें, नॉन कार्डेट में। ये फिगर आपको दिख रहा है, दैट इज ये पोस्ट एनल टेल आपको दिख रहा है, पोस्ट एनल टेल पाई जाती है, है ना। फिर उसके बाद यहाँ पे एनस दिख रहा है, फिर ये डॉर्सल हॉलो नर्व कार्ड है, नोटो कार्ड है, यहाँ पे फेरिंजियल पाउच है, छोटे छोटे जो फेरिंजियल पाउच आपके दिख रहे हैं, ये आपका जो है माउथ है, वेंट्रल साइड में लोकेशन होती है माउथ की। यहाँ पे देखिए फाइलम कार्डेटा को हम लोग कितने पार्ट्स में जो है डिवाइड करके पढ़ते हैं, तीन पार्ट में। जो फाइलम कार्डेटा होता है बेटा, इसको हम लोग कितने पार्ट में डिवाइड करते हैं, तीन पार्ट में। अगर देखा जाए तो एक होता है जिसको बोलते हैं हम लोग जो है प्रोटोकार्डेट, है ना, एक होता है प्रोटोकार्डेट और एक होते हैं बेटा जो है वर्टिब्रेट्स। वर्टिब्रेट्स जो प्रोटोकार्डेट्स होते हैं इनको दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, एक होता है यूरोकार्डेट और एक होता है सीफेलोकार्डेट। सीफेलोकार्डेट यहाँ पे देखिए सीफेलोकार्डेट में एग्जांपल आता है बेटा एम्फीऑक्सस, जिसको हम लोग एक तरह से लैंसलेट बोलते हैं, इसको एम्फीऑक्सस दिख रहा होगा, एम्फीऑक्सस। इसमें सिंगल चैम्बर हार्ट पाया जाता है, सिंगल चैम्बर हार्ट होता है इसमें, एक ही चैम्बर का हार्ट पाया जाता है इसमें, सिंगल चैम्बर हार्ट होता है यह, है ना, सिंगल चैम्बर हार्ट। इसमें आपका यूरोकार्डेटा दिख रहा है, इसमें यूरोकार्डेटा में आपका पाया जाता है एसिडिया, डोलियोलम और एक और एग्जाम्पल होता है सेल्पा। तो ये आपको दिख रहा है यूरोकार्डेटा से बिलोंग करते हैं एसिडिया, डोलियोलम और कौन सा जो है सेल्पा। और यहाँ पे जो वर्टिब्रेट्स होता है इस वर्टिब्रेट्स को भी क्लासिफाइड करेंगे अभी।
तो कार्डेटा को दो पार्ट में डिवाइड किया, प्रोटोकार्डेट और कौन सा वर्टिब्रेट। जो प्रोटोकार्डेट्स होते हैं यूरोकार्डेट्स और सिफेलोकार्डेट में इसको जो है, जो वर्टिब्रेट्स होते हैं, जैसे इसमें दोनों में नोटोकार्ड तो बना, प्रोटोकार्डेट और वर्टिब्रेट दोनों कार्डेटा से बिलोंग करते हैं, तो इसमें नोटोकार्ड बना, नो डाउट नोटोकार्ड बन रहा है। यहाँ पे वर्टिब्रेट्स में क्या होता है कि जो नोटोकार्ड्स होते हैं वो रिप्लेस हो जाते हैं वर्टिब्रेट के, मतलब एक तरह से वर्टिब्री में कन्वर्ट हो जाते हैं, जो रिप्लेसमेंट होता है एक तरह से। तो नोटोकार्ड एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में बनता है, इन फ्यूचर जाके जो है वो कन्वर्ट हो जाता है किसमें, वर्टिब्रल कॉलम में। तो वर्टिब्रल कॉलम की ओरिजिन मानी जाती है मेसोडर्मल, क्योंकि बना है किससे रिप्लेस होके, नोटोकार्ड से, तो नोटोकार्ड की ओरिजिन मेसोडर्मल, तो वर्टिब्री की भी ओरिजिन कौन सी होगी, मेसोडर्मल होगी, है ना। तो यहाँ पे आपको जो वर्टिब्री होती है वो रिप्लेसमेंट होता है किसका, एक तरह से नोटोकार्ड का, है ना, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट। अब हम लोग देखेंगे कि वर्टिब्री के बारे में, देखिए यहाँ जो वर्टिब्री होते हैं, जो वर्टिब्रेट्स होते हैं एक तरह से, इनको दो पार्ट में हम डिवाइड करते हैं। एक होता है जिसको बोलते हैं एनेथा, दिख रहा है, एनेथा का मतलब होता है बेटा जो है एब्सेंस जा, एब्सेंट जा, इसमें जबड़ा नहीं पाया जाता है, दिख रहा है ना। साइक्लोस्टोमेटा, साइक्लोस्टोमेटा का मतलब होता है एक तरह से circular mouth, circular mouth. Cyclostomata के जो मेंबर्स होते हैं उनमें जो है सर्कुलर माउथ आपका पाया जाता है, और इनमें एक स्पेशल फीचर पाया जाता है, जब इनको स्पॉनिंग करना होता है, अंडे देना होता है, तो ये क्या करते हैं कि सी वाटर से फ्रेश वाटर की तरफ मूव कर जाते हैं, और अंडे देने के बाद जब वहां से जाने के कुछ दिन बाद क्या कर जाते हैं, ये मर जाते हैं, है ना। और मरने के बाद इनके जो बच्चे होते हैं फिर से जो है सी वाटर की तरफ माइग्रेट कर जाते हैं, फिर उनको जो है फिर से स्पॉनिंग करना होता है तो फ्रेश वाटर की तरह। ये स्पेशल फीचर आपका पाया जाता है किसमें, साइक्लोस्टोमेटा में पाया जाता है। ये दिख रहा है आपको जो है, तो सर्कुलर माउथ पाया जाता है। और देखिए इसमें जो है जबड़ा एब्सेंट होता है, जबड़ा पाया ही नहीं जाता है। जो नेथोस्टोमेटा होता है बियर जा, इसमें जो है जबड़ा पाया जाता है। यहाँ पे दिख रहा है जो है पीसेस, इसको दो पार्ट में डिवाइड करके पढ़ते हैं। एक तरह से सुपर क्लास होता है पीसेस और टेट्रापोडा। टेट्रापोडा का मतलब होता है फोर लेग, जिसमें जो है फोर लेग पाया जाता है उसको बोलते हैं हम लोग जो है क्या, टेट्रापोडा बोलते हैं। टेट्रापोडा में आपका आता है एम्फीबिया, रेप्टाइल्स, एवीज और मैमल्स, जिसमें जो है चार पैर आपको पाए जाते हैं। यहाँ पे आपको दिख रहा है कि पीसेस को दो पार्ट में डिवाइड किया गया, एक होता है बेटा जो कॉन्ड्रिक्थिस, एक होता है ऑस्टिक्थिस। जो कॉन्ड्रिक्थिस होते हैं वो कार्टिलेजिनस फिश होती हैं, एक तरह से उसमें कार्टिलेज पाया जाता है, है ना। जो कॉन्ड्रिक्थिस होती हैं उसमें कार्टिलेज पाया जाता है, और एक और स्पेशल फीचर होता है कि उसमें एयर ब्लैडर नहीं पाया जाता है। ये इनकी बॉडी जो होती है वो कॉन्स्टेंटली जो है लगातार जो है फ्लोट करती रहती है वाटर करंट के आ, वाटर करंट के साथ जो है, पानी की धाराओं के साथ जो है, इसमें एयर ब्लैडर क्या होता है बेटा, नहीं पाया जाता है कॉन्ड्रिक्थिस में। और एक स्पेशल फीचर और होता है कॉन्ड्रिक्थिस में, है ना, यहाँ पे जैसे इनको बताया कि मैंने एक कार्टिलेजिनस फिश होती है, तो देखिए आगे फिगर में आपको जो है क्लियर हो जाएगा, है ना, ये आगे फिगर में जो है आपको क्लियर होगा। जैसे ये दिख रहा है कि जालेस वर्टिब्री पेट्रोमाइजन, ये बिलोंग करता है किससे बेटा, जो है साइक्लोस्टोमेटा से, साइक्लोस्टोमेटा से दिख रहा है आपको। तो ये साइक्लोस्टोमेटा से बिलोंग करता है पेट्रोमाइजन, है ना। इसके बाद ये देखिए कार्टिलेजिनस फिश है, जिसे स्कॉलियोडॉन हो गया प्रिस्टिस। प्रिस्टिस को हम लोग नाम देते हैं एक तरह से जो है साफ फिश बोला जाता है, है ना, इसको साफ फिश बोलते हैं। ये दिख रहा है आपको, ये जो कार्टिलेजिनस फिश होती हैं इसको हम लोग नाम दिए क्या बेटा, कार्टिलेजिनस फिश। तो जो कार्टिलेजिनस फिश होती हैं इन लोगों में क्या पाया जाता है बेटा, जो है माइन्यूट प्लेक्वाइड स्केल्स पाया जाता है, माइन्यूट प्लेक्वाइड स्केल्स पाए जाते हैं। और प्लेक्वाइड जो स्केल्स होता है ये कुछ इस टाइप का होता है, देखिए ये कुछ इस टाइप का जो है प्लेक्वाइड स्केल्स होते हैं, ये एक्सटर्नल एक्सोस्केलेटन बनाता है, इनके बॉडी पे पाए जाते हैं। और इन लोगों में जो कॉडल फिन होता है, जिसको हम लोग एक तरह से जो है टेल फिन बोला जाता है, है ना, तो जो बेटा एक कॉडल फिन होता है जो पीछे की तरफ टेल फिन जिसको बोलते हैं, यह हेट्रोसर्कल होती है। हेट्रोसर्कल, हेट्रोसर्कल का मतलब इस तरह से ये दोनों बराबर नहीं होगा, दिख रहा है आपको, ये ऐसे हेट्रोसर्कल टाइप के जो है इसमें कॉडल फिन पाया जाता है, दिख रहा है आपको, स्कॉलियोडॉन प्रिस्टिस। और इसमें एक और फिश आती है जैसे टारपीडो का नाम सुना होगा। एनसीईआरटी के सारे एग्जाम्पल आपको याद करने की जरूरत है। कार्टिलेजिनस फिश में कितने एग्जाम्पल हैं, जैसे टारपीडो भी आपको दिया होगा उसमें जो कार्टिलेजिनस फिश में आती है। तो इसका कॉडल फिन जो हेट्रोसर्कल होता है। और ये भी चीजें याद रखिएगा कि इसमें एयर ब्लैडर नहीं पाया जाता है, है ना बेटा, इसमें एयर ब्लैडर, इसमें एयर ब्लैडर नहीं पाया जाता है, एब्सेंट होता है एयर ब्लैडर इसमें। तो ये आपके स्पेशल फीचर होते हैं किसके, जो है कार्टिलेजिनस फिश के। बाकी आपके एनसीईआरटी में कमेंट और सारे होंगे कि पानी में तो पता ही कि पाए जाते हैं, है ना, एक्वाटिक होते हैं तो पता ही आपको। तो सारे फीचर आपको जो है लगभग इसमें मालूम होगा। और मैंने आपको बताया कि ये जो माइन्यूट इसमें प्लेक्वाइड स्केल्स होते हैं, ये दिख रहा है जो है ऐसे माइन्यूट प्लेक्वाइड स्केल्स इस टाइप का होता है। ये स्पेशली जो है कार्टिलेजिनस फिश में ही पाया जाता है। और इसमें हेट्रोसर्कल टाइप का कॉडल फिन पाया जाता है। और इसमें एयर ब्लैडर एब्सेंट होता है, एयर ब्लैडर नहीं पाया जाता है। ये आपको जो है क्लियर होगा। इसके बाद देखिए ये आपका बोनी फिश है।
ये बोनी फिश है जिनको हम लोग एक तरह से ये बोनी फिश या इसी को हम लोग नाम देते हैं ऑस्टिक थाइस बोलते हैं इसको, ऑस्टिक थाइस। इनको हम लोग जो है टेलियोस्ट भी बोला जाता है बोनी फिश को। ये देखिए बोनी फिश में क्या होता है कि इन लोगों में एयर ब्लैडर पाया जाता है। पहला तो एक फीचर यही हो गया, एयर ब्लैडर इसमें प्रेजेंट होता है, एयर ब्लैडर पाया जाता है। दूसरा फीचर कि इसमें साइक्लॉयड या टीनॉयड या जीनॉयड टाइप का स्केल्स पाया जाता है। साइक्लॉयड क्या होता है कि जैसे इस टाइप का, ये देखिए जैसे यहाँ बीच से आपके सेंटर से ऐसे निकले होते हैं, इसको बोलते हैं हम लोग साइक्लॉयड स्केल बोलते हैं। तो ये आपका साइक्लॉयड स्केल हो गया, दिख रहा है। और जो टीनॉयड स्केल होता है ये कुछ इस टाइप का होता है, है ना, इसको हम लोग नाम देते हैं क्या बेटा, टीनॉयड स्केल बोला जाता है। तो ये आपको जो है टीनॉयड स्केल दिख रहा होगा, टीनॉयड स्केल। और एक स्केल होता है जो इस तरह से होता है ऐसे, इसको हम लोग नाम देते हैं गिनॉयड स्केल बोलते हैं। तो ये तीन तरह के स्केल आपको दिख रहा है। जो कॉडल फिन होता है, ये दिख रहा है कॉडल फिन, ये क्या होता है बेटा, जो होमो सर्कल होता है, ये स्पेशल फीचर है इसके। बोनी फिश है तो जाहिर सी बात है कि इसमें जो कार्ट इनका एंडोस्केलेटन होगा वो क्या होगा, बोन से बना होगा। जो कार्टिलेजिनस फिश होगी वो कार्टिलेज से बनी होगी। तो ये दिख रहा है फिगर, इसमें देखिए फिन कितने तरह के हैं, जैसे पेक्टोरल फिन जो इनके अपर कुलम के पास आपको पाया जाता है पेक्टोरल फिन्स। फिर यहाँ पे दिख रहा है पेल्विक फिन्स, यहाँ पे एनल, जहाँ एनस होता है वहाँ पे एनल फिन्स है। ये आपको दिख रहा है डॉर्सल फिन है, ये आपको दिख रहा है कॉडल फिन है। तो जो कॉडल फिन होता है होमो सर्कल होता है। होमो सर्कल का मतलब ये दोनों बराबर होती है, ये चीजें याद रखिएगा। ये दोनों इसकी जो लेंथ होती है दोनों जो है साइज सिमिलर साइज के होते हैं, और जो हेट्रो सर्कल होते हैं वो डिसिमिलर साइज के आपको दिखते हैं। चलिए इसके बाद देखिए Classification of Vertebrates. हम लोग वर्टिब्रेट्स को अगर क्लासिफाइड करते हैं तो देखिए कितने स्पेशल सारे फीचर आपको दिख रहे हैं यहाँ पे। देखिए फिशेस है, इसमें स्केल्स होंगे, फिन्स होंगे, गिल्स होंगे, एग्स एग्स लेइंग होंगे, ओविपेरस होंगे। एम्फीबिया स्लिमी स्किन्स होगा, नो स्केल्स, इस पे स्केल्स नहीं पाया जाता है। फोर लिम्ब, चार इसमें जो है पैर पाए जाते हैं। गिल्स आपका जो है लार्वल स्टेज में, लंग्स आपका जो है एडल्ट स्टेज में। Giving they are the oviparous, मतलब गिव एग। रेप्टाइल में दिया है कि ड्राई स्किन, इनकी जो स्किन होती है पूरी तरह से ड्राई होती है, फोर लिम्ब होता है, लंग्स पाया जाता है। सेल्ड एग, इसमें जो है कैलकेरियस एग पाए जाते हैं, एक तरह से हम लोग उसको क्लिडोइक एग बोलते हैं, जिसपे कैल्शियम कार्बोनेट की खोल पाई जाती है, सेल पाई जाती है, that is a cleidoic egg बोला जाता है। तो ये भी ओवीपेरस होते हैं। बर्ड्स में देखिए जो फीदर्स होते हैं, टू लिम्स होते हैं, टू विंग्स होते हैं। जो इनका फोर लिम्ब होता है मॉडिफाइड होता है किसमें, जो फ्लाइंग विंग्स में, और जो हाइंड लिम्स होता है इसमें होता तो ये टेट्रापोडा से ही बिलोंग करते हैं, चार पैर ही होता है, बट इसका जो फोर लिम्ब होता है वो मॉडिफाइड होता है फ्लाइंग विंग्स में, और जो इनका हाइंड विंग्स होता है वो लोकोमोशन के लिए स्पेशली होता है। तो इसमें जो है चार लेग होते हैं, दो विंग्स होते हैं और दो लिम्ब होते हैं। लंग्स आपका पाया जाता है, सेल्ड एग पाया जाता है। यहाँ पे देखिए मैमल्स में हेयर्स, मैमेलिया का स्पेशल कैरेक्टर्स होता है कि इनकी बॉडी जो होती है हेयर से कवर्ड होती है, हेयर्स पाए जाते हैं, जबकि और किसी भी क्लास के मेंबर्स में आपको हेयर्स नहीं मिलता है। और इसमें फोर लिम्ब पाए जाते हैं, चार पैर पाए जाते हैं, जबकि ह्यूमन जो होता है वो बाईपीडल होता है, दो पैरों से चलता है। बाकी और जितने मैमेलिया के मेंबर्स होते हैं वो सब जो है फोर, चार उनमें जो है पैर पाया जाता है, टेट्रापोडा से बिलोंग करते हैं। इसके बाद इसमें लंग्स पाया जाता है रेस्पिरेशन के, बॉर्न अलाइव मतलब दैट इज अ विविपेरस। और इसमें एक एग्जाम्पल आपका आता है जिसको बोलते हैं बेटा जो है ऑर्निथोरैंकस, नाम तो सुना होगा आपने। इसी का एक मेंबर होता है जिसको बोलते हैं ऑर्निथोरैंकस बोलते हैं एक तरह से, है ना, ऑर्निथोरैंकस, या तो इसी को प्लेटिपस बोलते हैं, जो कि क्या होता है, ओविपेरस होता है, ओविपेरस गिव एग्स, जो अंडे देते हैं। मैमरी ग्लैंड स्पेशल फीचर, इन लोगों में मैमरी ग्लैंड पाया जाता है। जितने भी मैमेलिया के मेंबर्स होते हैं उसमें मैमरी ग्लैंड एक तरह से ब्रेस्ट फीडिंग कराने का, और चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो, दोनों में मैमरी ग्लैंड पाई जाती है। बट मेल जो होते हैं उसमें रूडिमेंट्री होता है, एक तरह से अनडेवलप, पूरी तरह से डेवलप नहीं होता है, और जो फीमेल होती है उसमें मैमरी ग्लैंड डेवलप होती है। एक और फीचर यहाँ पे देखिए, can not control their own body temperature. यहां से लेके यहां तक, फिशेस से लेके रेप्टाइल्स तक के जो मेंबर्स होते हैं ये क्या होते हैं बेटा, जो है कोल्ड ब्लडेड होते हैं। कोल्ड ब्लडेड दैट इज, इसको नाम देते हैं हम लोग जो है क्या, पॉइकिलोथर्मिक बोलते हैं। पॉइकिलोथर्मिक का मतलब बॉडी टेम्परेचर, एक तरह से ये बॉडी टेम्परेचर को चेंज कर लेते हैं अकॉर्डिंग टू एटमॉस्फेयर, इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ये बॉडी टेम्परेचर को क्या करते हैं, चेंज कर लेते हैं। कौन, ये फिशेस, एम्फीबियंस और रेप्टाइल्स। यहां तक हमने बताया कि ये कोल्ड ब्लडेड होते हैं। जो बर्ड्स और मैमल्स होते हैं ये क्या होते हैं, वार्म ब्लडेड होते हैं। वार्म ब्लडेड, वार्म ब्लडेड का मतलब बेटा, वार्म ब्लडेड का मतलब दैट इज अ होम्योथर्मिक, है ना। इनको हम लोग नाम देते हैं क्या, होम्योथर्मिक बोलते हैं। होम्योथर्मिक का मतलब body temperature can not be change according and atmosphere और द एनवायरनमेंट। ये क्या करते हैं कि बॉडी टेम्परेचर को ये एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग जो चेंज नहीं कर सकते, दैट इज अ होम्योथर्मिक, इसको वार्म ब्लडेड इसको बोला जाता है।
और ये सारे फीचर इंपॉर्टेंट, जैसे मैंने बताया कि can control their own body temperature, इसमें बीक पाई जाती है। जो बर्ड्स होते हैं उसमें टीथ नहीं पाया जाता है, दांत नहीं होते हैं, और उसमें बीक पाया जाता है, चोंच पाया जाता है एक तरह से, है ना। तो ये सारे इसके फीचर हो गए, सारी प्रॉपर्टी हो गई। और इसके बाद आप देखिए तो यहाँ पे सब आपको एग्जाम्पल आपको दिखेंगे। एक और चीजें याद रखिएगा, एक चीजें और बता देते हैं, F A R A M, है ना, ये है फिशेस, ये है एम्फीबियंस, ये है रेप्टाइल्स, ये है एवीज, ये है मैमल्स, है ना। दिख रहा आपको फिशेस और ये एम्फीबियंस, और ये आपको दिख रहा है रेप्टाइल्स, ये आपको दिख रहा है एवीज, और ये है क्या चीज जो है मैमल्स आपको दिख रहा है। इन लोगों में एक नंबर ऑफ कंडाइल याद रखिएगा, नंबर ऑफ कंडाइल, जो नंबर ऑफ कंडाइल होता है इसमें one two one one two, ये नंबर ऑफ कंडाइल क्या होते हैं, जो हम लोगों का स्कल होता है, जो ये स्कल है, इस स्कल में पीछे की तरफ ये ऑक्सीपिटल बोन पाई जाती है। ऑक्सीपिटल बोन में एक होल होता है जिससे मेडुला ऑब्लांगेटा डिसेंड करता है, उसको नाम देते हैं फोरामेन मैग्नम बोलते हैं। उस फोरामेन मैग्नम के साइड में अगर दो कंडाइल पाए जाते हैं कि स्कल अगर दो कंडाइल से आर्टिकुलेट होता है तो उसको बोलते हैं डाई कंडाइल बोलते हैं। तो जिसमें दो दो हमने लिखा है that is a number of condyle, और जिसमें वन वन लिखा है ए नंबर ऑफ कंडाइल वन है। तो जो फीसेस होती हैं उसमें एक कंडाइल पाया जाता है, सिंगल मोनोकंडाइल स्कल होता है, इसका डाई कंडाइल स्कल, इसका मोनोकंडाइल, ये मोनोकंडाइल, ये डाई कंडाइल स्कल। तो ये एक ही जगह सारे फीचर आप याद रखिएगा इसको, है ना। होम्योथर्मिक और पोइकिलोथर्मिक दो चीजें याद रखिएगा। पोइकिलोथर्मिक का मतलब होता है कोल्ड ब्लडेड, और होम्योथर्मिक का मतलब बॉडी कांस्टेंट टेम्परेचर, बॉडी के जो है कांस्टेंट होते हैं वो उसमें। ये आपको एग्जाम्पल आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, ये नंबर ऑफ कंडाइल आपने लिख लिया होगा। चलिए यहाँ पे देखिए फीसेस में ये आप जैसे एक कटला आपको दिख रही है, है ना, कटला, ये आपका हिप्पोकैम्पस है, हिप्पोकैम्पस। एनसीईआरटी में और एग्जाम्पल होंगे उसको याद रखिएगा। ये आपको जो है फ्रॉग दिख रहा है, that is a Rana, Rana tigrina है, है ना, राना टिग्राइना। ये आपको दिख रहा है इक्थियोफिस, इक्थियोफिस बोलते हैं इसको, ये इक्थियोफिस दिख रहा है ना, ये इक्थियोफिस है, एम्फीबिया से। रेप्टाइल्स में आपको क्रोकोडाइल और स्नैक दिख रहा है, ये स्ट्रूथियो दिख रहा है, ऑस्ट्रिच जिसको बोला जाता है, है ना, ऑस्ट्रिच, ऑस्ट्रिच दिख रहा है। ये नेफ्रॉन जिसको हम लोग एक तरह से जब वल्चर बोलते हैं, गिद्ध, है ना। और ये आपको दिख रहा है जो है माइक्रोपस है, कंगारू, माइक्रोपस।
और ये एप्लेसिया दिख रहा है जो है, फ्लाइंग फॉक्स दिख रहा है जिसको बैट बोलते हैं, चमगादड़, ये सब मैमेलिया से बिलोंग करते हैं। तो सारे एनसीईआरटी के एग्जाम्पल आप इसमें याद रखिएगा, एनसीईआरटी के एग्जाम्पल बहुत ही इंपॉर्टेंट है इसमें। तो एनसीईआरटी का एग्जाम्पल पूरा आप याद रखिएगा, जैसे मैमेलिया में जितने भी एग्जाम्पल आपको दिए होंगे वो सारे फीचर उनके याद रखिएगा। एवीज में आपको दिख रहा है, इसके अलावा भी बहुत सारे हैं एग्जाम्पल आपको, जैसे ऑस्ट्रिच पैसर डोमेस्टिका हो गई है ना, जिसको हम लोग एक तरह से हाउस स्पैरो बोला जाता है वो, और फिर उसके बाद जो है कार्वस हो गया, स्प्लेंडिस स्प्लेंडिस जिसको क्रो बोलते हैं, कौवा एक तरह से, है ना, तो वो भी आपको दिखेगा उसमें। या नेफ्रॉन वल्चर आपको दिख ही रहा है, जो क्रोकोडाइल, एलिगेटर, स्नेक आपके दिए होंगे, फिर उसके बाद कैमलियन होगा, है ना, और जिसमें जो है कुछ हेमीडैक्टाइल होंगे जिसको हाउस लिजर्ड बोलते हैं, एक तरह से छिपकली दिया होगा एग्जाम्पल। तो सारे एग्जाम्पल आपको जो है इंपॉर्टेंट है, याद करने की जरूरत। जैसे इक्थियोफिश याद रखिएगा, इक्थियोफिश का नाम आया तो इक्थियोफिश में, इक्थियोलॉजी में हम स्टडी करते हैं फिश का। जो इक्थियोलॉजी होता है उसमें स्टडी करते हैं किसका बेटा, जो है फिश का, दिख रहा है ना, फिश का स्टडी करते हैं। तो एक क्वेश्चन ये पूछता है कि इक्थियोफिश किससे बिलोंग करता है, किस क्लास से बिलोंग करता है, तो पहला ऑप्शन फिश देता है। तो मैक्सिमम बच्चा जो क्या करता है कि फिश को टिक करके चलाता है, जबकि इक्थियोफिश जो एग्जाम्पल होता है वो एम्फीबिया का होता है, एम्फीबिया क्लास का मेंबर होता है इक्थियोफिश जिसको बोलते हैं। और इक्थियोलॉजी में हम स्टडी करते हैं किसका, जो है फिश का, है ना। तो फिश का स्टडी जिसमें करते हैं उसमें इक्थियोलॉजी में हम स्टडी करते हैं फिश का। हाँ, तो ये पूरे सारे एग्जाम्पल हो गए आपके। ये देखिए क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन का आप आंसर बताओ कि इसका आंसर होगा क्या, दिख रहा है यहाँ पे देखिए, the figure A to D show four animals, select the correct option with the respect to the common characteristic of the two of these animals. Answer बताइए कि क्या होगा आंसर इसका। पहला ऑप्शन दिया है कि A and D respire mainly through their body wall, फिर आगे दिया है बी और सी सो रेडियल सिमेट्री, ए और बी दिया have cnidoblast for self defences, C और डी दिया हैव द ट्रू सिलोम। यहाँ पे देखिए ए और डी है, ये आपको दिख रहा होगा फिगर ए बेटा जो है टीनिया सोलियम का फिगर है, ये टीनिया सोलियम है। ये आपको स्कॉर्पियन दिख रहा है, बिच्छू स्कॉर्पियन है। ये आपको दिख रहा है jelly fish that is the Aurelia, है ना। और ये आपको दिख रहा है octopus belong to the Mollusca phylum, octopus ये बिलोंग करता है मोलस्का फाइलम से। टीनिया, ऑरेलिया, ऑक्टोपस और स्कॉर्पियन, चार एग्जाम्पल आपको दिए हैं।
तो ए एंड डी रेस्पायर जो है mainly through their body wall. Taenia solium और स्कॉर्पियन क्या ये बॉडी वॉल से रेस्पायरेशन करते हैं? टीनिया सोलियम तो हो सकता है कि बॉडी वॉल से इसमें रेस्पायरेशन हो, बॉडी सरफेस से रेस्पायरेशन हो, बट आपका स्कॉर्पियन में पॉसिबल नहीं है, स्कॉर्पियन में पॉसिबिलिटी नहीं है क्योंकि इसमें ट्रैकिया और प्लस आपके जो है स्पाइरकल्स पाए जाते हैं जिसके थ्रू ये क्या करते हैं, रेस्पायरेशन करते हैं। तो पहला ऑप्शन तो वैसे नहीं होगा। दूसरा ऑप्शन देखिए कि जो है B and C show radial symmetry. B and C Aurelia है, दिख रहा है आपको जो है ऑरेलिया, ये आपको दिख रहा है ऑक्टोपस, ऑक्टोपस है, जबकि हमने आपको बताया था कि जो मोलस्का फाइलम होते हैं उसमें मोस्ट ऑफ आपके जो है बाइलेटरल सिमेट्री पाई जाती है, रेडियल सिमेट्री नहीं पाई जाती है। तो मोलस्का फाइलम, तो ये भी आपका ऑप्शन गलत हो गया। ऑरेलिया में तो रेडियल सिमेट्री हो सकती है बट ऑक्टोपस में आपके रेडियल सिमेट्री नहीं होगी, तो दूसरा ऑप्शन भी आपका रॉन्ग होगा। फिर उसके बाद तीसरा, A and B have the cnidoblast for the self defence. A में नीडोब्लास्ट सेल होगा ही नहीं, क्योंकि आपका नीडोब्लास्ट सेल स्पेशली जो टीनो टीनोफोरा में, सॉरी क्या बोलते हैं, सिलेंट्रेटा में या नाइडेरिया में पाया जाता है। तो जैसे कि ऑरेलिया होगा तो ऑरेलिया जो जेली फिश होगा वो बिलोंग करेगा किससे, जो है सिलेंट्रेटा से। तो इसमें नीडोब्लास्ट सेल हो सकती है बट आपका ए वाले में जो है नीडोब्लास्ट सेल हो ही नहीं सकता, तो ये भी ऑप्शन आपका जो है गलत होगा। सी और D have the true coelom, जो सी और डी है, जाहिर सी बात है मैंने आपको बताया कि ये मोलस्का है, मोलस्का फाइलम से बिलोंग करता है और ये आर्थ्रोपोडा से बिलोंग करता है, आर्थ्रोपोडा से बिलोंग करता है, दिख रहा है। तो आर्थ्रोपोडा और मोलस्का में जो है ट्रू बॉडी कैविटी पाई जाती है, है ना, ट्रू बॉडी कैविटी होती है जिसको हम लोग एक तरह से नाम देते हैं साइजोसिलोमेट। मैंने कल आपको बताया भी था, साइजोसिलोम बोलते हैं, या इसी को हम लोग नाम देते हैं प्रोटोस्टोमिया बोलते हैं, प्रोटोस्टोमिया, जिसमें माउथ का फॉर्मेशन पहले होगा, एनस का फॉर्मेशन बाद में होगा, तो इसको नाम देते हैं प्रोटोस्टोमिया बोलते हैं। तो इसमें ऑप्शन आपका कौन सा होगा बेटा, जो है डी ऑप्शन होगा, है ना। तो सारा एक कॉन्सेप्ट आपको क्लियर है, ये पूरा फाइलम हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। लेकिन एक चीज और याद रखिएगा कि सारे फीचर पढ़ने के बाद आप क्या करिएगा कि जो एनसीईआरटी के सारे एग्जाम्पल हैं उसको आप लिख के याद करिएगा, वो आपके ज़्यादातर इंपॉर्टेंट होंगे। और उसके जो कैरेक्टर्स हैं, जो सारे फीचर हैं, जैसे मैंने इसको कंबाइंड करके आपको बता दिया कि सारे फाइलम के फीचर और कैरेक्टरिस्टिक हमने एक जगह बताया। जैसे अभी हमने फर्म बताया कि नंबर ऑफ कंडाइल के बेस पे, स्केल्स के बेस पे, ब्लड के बेस पे, और हमने स्केल्स के बेस पे भी बता दिया कि जैसे प्लेक्वाइड स्केल्स जो होता है वो माइन्यूट ज़्यादातर कार्टिलेजिनस फिश में पाया जाता है, बाकी टीनॉइड और साइक्लोइड्स और जीनॉइड जो होते हैं स्केल्स वो मेनली आपका ऑस्टिक्थिस में पाया जाता है, जो बोनी फिश होते हैं उसमें पाया जाता है। और जो आपका कॉडल फिन्स होता है वो आपका होमो सर्कल होता है बोनी फिश में, और हेट्रो सर्कल होता है किसमें, जो कार्टिलेजिनस फिश में। तो ये सारे कैरेक्टर आप याद रखिएगा और सारे फीचर याद रखिएगा और इसके सारे एग्जाम्पल आप इसको जो है लिख कर याद करिएगा। और नेक्स्ट टर्म में जो है नेक्स्ट लेक्चर में बेटा हम लोग डिस्कस करेंगे स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल्स। तो कल का लेक्चर होगा, आप पढ़ के आइएगा और इसको पढ़िएगा भी, इसके क्वेश्चन भी बनाइएगा। ओके बेटा, थैंक यू।